अरोग्य संजीवनी health insurance इस topic पे मैंने एक वीडियो बनाया है जो की मेरे channel पे available है तो friends उसमें मैंने detailed में बताया था कि अरोग्य संजीवनी health insurance policy क्या है उसके term and conditions क्या है कुछ 10 points मैंने आपके साथ discuss किये थे तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि United Indian insurance के portal पे अरोग्य संजीवनी health insurance policy को कैसे underwrite हम करेंगे मैं हूँ आपके साथ नितिन पाल आप देख रहे हैं Tech Talk by नितिन पाल तो friends चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और सीखते हैं कि अरोग्य संजीवनी health insurance को अपने agents portal पे कैसे underwrite करें तो चलिए ले चलता हूँ मैं आपको सीधे अपने computer screen पे जहां पे ये सारा process मैं आपको डिटेल में बताऊंगा friends अरोग्य संजीवनी health insurance को United Indian insurance के portal पे underwrite करने के लिए सबसे पहले आप अपने United Indian insurance के agents portal पे अपने user name or passport डालके login कर लीजिए login करने के बाद आपके सामने home screen open हो जाएगी home screen में आपने third option policy transaction में क्लिक करना है यहां पे आप make new और renew policy पे क्लिक करेंगे friends उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा option दिखाए देगा first आपको select office में already आपका office selected होगा LOB में आपको जो है वो health select करना है health select करने के बाद देखिए friends आगे है select product तो select product में आपको सबसे last वाला option जो की newly added है अरोग्य संजीवनी policy इसको क्लिक करना है और simply आप इसको submit कर देंगे submit करने के बाद friends आपके सामने कुछ ऐसी screen open हो जाएगी यहाँ पे whether you are individual already selected है select office में BO पठान कोट यानि कि आपकी branch already selected होगी उसके बाद business source में आपको direct select करना है और उसके बाद business channel में आपका नाम अपना आ जाएगा उसके बाद आपको TPA तो friends TPA आप अपनी branch से confirm कर लें कि आपने कौन सा TPA select करना है उसके बाद ही यहाँ से TPA select कर लीजेगा तो देखिए जैसे मैं first TPA यहाँ पे select कर रहा हूँ आप अपनी branch से first confirm कर लेना कि कौन सा TPA better रहेगा या किस TPA का tie up इस वक्त अच्छा चल रहा है तो वो TPA आप select कर लीजेगा उसके बाद cover type में यहाँ पे देखने वाली बात है कि अगर आप single person को यह policy दे रहे हैं तो individual some short basis रहने दीजे अगर आप दे रहे हो एक पूरी family को policy तो यहाँ से change कर लीजेगा second option family floater basis यहाँ पे change कर लेना है आपको तो friends देख लीजेगा आपकी क्या requirement है अभी मैं इसको individual रहने देता हूँ और देखिए friends उसके बाद क्या है यहाँ पे proposal की date of birth पूछ रहा है तो आपको proposal की date of birth लगा देनी है जो proposal की date of birth होगी आपने देख लेना है proposal भरते हुए कि उसकी क्या date of birth थी वो लगाने के बाद क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे individual खुद policy अपनी ले रहा है तो self ही आएगा और single है या married यहाँ से आप select कर सकते हैं और कितने समय शोर्ड की वो policy लेना चाता है यहाँ से आप देख सकते हैं और इसके बाद देखिए friends अगर हमें यहाँ पे single की कर रहे हैं तो get quote कर देना है और अगर हम यहाँ पे family की दे रहे हैं तो यहाँ पे change करेंगे family floater तो देखिए friends family floater यहाँ से change कर दिया तो थोड़ी सी screen change हो जाएगी उसके बाद वही proposal जो होगा जो head of family होगा उसकी date over था अपने लगा देनी है उसकी age लगा देनी है first में self आएगा और उसका marital status जैसे वो family के लिए ले रहा है तो obviously married ही होगा या फिर कोई अपने father मदर के लिए भी ले सकता है तो आप देख लीजिएगा जैसे होगा वो आपने लगा देना है add spouse, add children, add parents और parent in law जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो अरोगय संजीवनी policy है इसको अपने बच्चों के लिए तीन महिने से लेके 25 साल तक के बच्चे समें cover होंगे माता पिता और सास ससूर इन ही अपने relations को इसमें cover कर सकते है और 25 साल तक के बच्चों में शर्त यह है कि वो financially independent नहीं होने चाहिए अगर आपका बच्चा बेशक 25 साल से कम है financially independent है तो वो इस policy में cover नहीं होगा तो as per your requirement यहाँ पे आपको जो add करना है वो कर सकते हो इसकी wife add करनी है तो add spouse बच्चे add करनी है तो add children और parent या फिर parent in law add करने है तो यह वाला option आपको select करना पड़ेगा उसके बाद simply friends आपको get quote करना है उसके बाद आपके सामने premium calculate होके आ जाएगा और अपने CD account अपडेट करने के बाद वही amount वहाँ से deduct करके policy जो है वो customer की generate कर लेनी है और अगर आपको proposal में कोई hypothecation या फिर existing medical conditions ये वाले चीज़े add करनी है तो आपको जो है वो right side में एक option दिखाई देगा इसको आपने simply tick करना है तो ये tick करेंगे तो आपके सामने कुछ screen जो है वो divert हो जाएगी तो friends देखिए अब आपके सामने कुछ ऐसी screen open हो रही है तो ये वाले सारे options थे आपने as per requirement जो है वो इन options को change कर लेना है और अरोगेस जीवनी health insurance अपने United India insurance के portal पे underwrite कर लेनी है तो friends ये था process जिसमें हमने सीखा कि कैसे अरोगेस जीवनी health insurance को United India insurance के agents portal पे हम underwrite कर सकते हैं तो friends ये था आज का वीडियो जिसमें हमने सीखा कि कैसे हम United India insurance के agents portal पे अरोगेस जीवनी health insurance को underwrite कर सकते हैं तो friends कैसा लगा आपको मेरा वीडियो मुझे comment section में आप जूरूर बताईए और अगर आपकी कोई query हो तो वो भी आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं तो friends आज के लिए इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन बटन दबाना ना भूलिए ताकि आप मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकिशन अपने मौल पे पासकें और मेरे वीडियो देख सकें आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में जाए हैं जाए भारत